जी हाँ, राजस्थान में दक्षिण व पश्चिम मानसून सुस्त पड़ गया, जो कि पिछले 16 दिनों से मानसून की उत्तरी सीमा बाड़मेर, धौलपुर व भीलवाड़ा से जिलों से गुजर रही है। यानी आपको बता दें, अब चार पाँच दिनों में मौसम होगा एक बार फिर से सक्रिय और होगी भारी और राजस्थान में झमाझम बारिश को लेकर आई बड़ी चेतावनी। आपको बता दें, 10 जुलाई को मानसून सक्रिय होगा, जिसमें राजस्थान के पूर्वी व कुछ इलाकों में झमाझम बारिश से देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग ने बताया कि पूर्वी राजस्थान में जयपुर, कोटा, अजमेर, उदयपुर व भरतपुर संभाग और पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर के संभाग जिलों में यानी कहीं की हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश का आसार भी लगाया। इसके अलावा अन्य चार संभागों में मौसम मुख्यतः शुष्क रहने की संभावना है, जबकि छः और 7 जुलाई को बारिश की कोई चेतावनी है, लेकिन बारिश को लेकर यहाँ पर उमस बढ़ी तो बारिश यहाँ दोपहर के बाद बादलों का ताज़ा निर्माण होता है तो बारिश जरूर देखने को मिल सकती है। हम बात करें मानसून की तो इसके बाद आठ व नौ जुलाई को बीच पूर्वी राजस्थान के जयपुर, अलवर, बांसवाड़ा, भरतपुर व बूंदी, कोटा व सवाई माधोपुर जिलों में तेज हवाओं के साथ हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश का अनुमान लगाया जा रहा है। प्रदेश में यहाँ पर अगले दो से तीन दिनों के दौरान मानसून आगे बढ़ने की पूरी संभावना बनी हुई है। आपको बता दें, इसी बीच कोई विशेष तेज बारिश नहीं होगी, जो कि 10 जुलाई को पूर्वी राजस्थान के कुछ संभागों में मानसून आगे बढ़ने के लिए परिस्थिति अब अनुकूल हो गई है। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटों में सबसे गर्म रहा चित्तौड़गढ़। यहाँ पर बात करें तो पूर्वी राजस्थान की जिलों की, तो अब मानसून पूरी तरह से सक्रिय होने का आसार है। परिस्थिति अभी अनुकूल है, जो कि पश्चिमी विक्षोभ व निम्न दबाव का क्षेत्र, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवा सब एक साथ मिलकर ये काम करेंगी तो एक मजबूत मानसून शक्तिशाली बनेगा, जो कि भारी बारिश लेकर आएगा। पश्चिमी राजस्थान के लिए खास बारिश लेकर आएगा। मौसम की हर पल सटीक खबर जानने के लिए चैनल को तुरंत आज ही जरूर सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।